हेलो एवरिवन वेलकम नाओ वी विल स्टड़ी दे सब्जेक्ट डार्क रूम ओफ डे आर्टी पार्ट फेस्ट जैसा कि आपको पहले से पता है कि डार्क रूम में हमारा टोपिक चल रहा था इमेज गॉालिटी इसी टोपिक को आज हम फिर से आगे की तरफ कंटिनू और एक और बात ये आज का इमेज गॉालिटी का हमारा लास्ट लेक्चर होगा नेक्स लेक्चर में हम नए टोपिक्स के बारे में डिसकस करेंगे दैट मेंस कि इमेज गॉालिटी आज हमारी खतम हो जाएगी ठीक है इमेज कॉालिटी की बहुत सारे चीजों के बारे में फिर बहुत सारे सब topics के बारे में last lectures के अंदर याने की पीछे के अपने जो lectures थे उन में हमने अच्छे से details में बहुत सारे topics discuss किये ठीक है इनका introduction for example और फिर ऐसे factors जो image quality को influence करते हो या फिर परभावित करते हो उन factors के बारे में भी हमने details के अंदर पढ़ा था उसके बाद में कुछ low के बारे में कुछ low fail हो रहे थे उनके बारे में कुछ radiographic science वगरे के बारे मतलब बहुत सारे topics के बारे में हमने discuss किया था आज के हमारे last दो topic बचते हैं इसके अंदर छोटे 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 जिनको हम आज discuss करेंगे then after we will complete this topic ठीक है उससे पहले आगे के topic स्टार्ट करने से पहले वही अपना जो routine होता है एक बार पिछे के topic का short revision हम कर लेते हैं ताकि आगे के topic आपको अच्छे से समझ में आ जाए ठीक है जैसा कि हमने image quality के अंदर image quality introduction और factors के बारे में पढ़ा था उनके बारे में हम आज discuss नहीं करेंगे क्योंकि because हमने पीछे के कुछ lectures के बारे में तीन या चार बार उनके उपर discuss कर लिया है ठीक है हम केवल आज बात करेंगे last lecture की जो हमारा last lecture था उसमें हमने क्या पढ़ा था केवल उसकी ठीक है last lecture में हमने mainly दो topic पढ़े थे ठीक है एक था आपका reciprocity failure और दूसरा था sensitive matri सबसे पहले मैं एक बार reciprocity failure को दुबारा से एक बार discuss कर सकता हूँ ठीक है reciprocity failure पढ़ने से पहले हमें एक बार दुबारा से किसको समझना होगा reciprocity low को ठीक है तो सबसे पहले हम reciprocity low को समझेंगे then हम समझेंगे reciprocity failure क्या होता है और फिद देन हम समझेंगे sensitive metric क्या होता है ये तिनो topic समझने के बाद हम आगे के जो ने topic साव अपने start करेंगे ठीक है reciprocity low हमें ये बताता है कि आपकी जो radiographic x-ray film होती है उसके उपर जो density produce हो रही है वो directly depend करती है total exposure के और इसके लिए reciprocity low ने एक equation भी थी थी जो हमने कल अच्छे से discuss की थी e is equal to i into t e यहाँ पे अपना exposure था i यहाँ पे intensity थी और t यहाँ पे exposure time था reciprocity low कि अगर आपन simple से बात करें तो reciprocity low हमें ये है बताता है कि for example दो आपकी x-ray film है ठीक है आप अगर दोनों को exposure अगर same देते हो तो आपके density वहाँ पे same produce होगी चाहे उनकी जब आप exposure दे रहे हो उस radiation beam की intensity अलग-अलग हो सकती है या फिर उनका जो exposure time था वो भी अलग-अलग हो सकता है बस बात इतनी है कि जो total exposure हो अगर same होगा तो density वहाँ पे same produce होगी ये कौन बता रहा है reciprocity low बता रहा है जो आगे चलके fail हो गया था विकोज ये आपको भी पता है आपने भी ये चीज़े पढ़ रखी है कि exposure time होता है उतसे भी density क्या होती है effect होती है और intensity से भी क्या होती है density effect होती है इसका मतलब reciprocity low क्या होता है यहाँ पे fail होता है ठीक है अब reciprocity failure क्या बोलता है reciprocity failure यही बोलता है कि जो आपका reciprocity low था वो correct नहीं है reciprocity low correct कैसे नहीं है because ये आपको पता है कि जो intensity होती है वो भी directly उसको radiographic film की density को effect करती है ठीक है, same जो exposure time होता है वो भी वहाँ पे जो आपकी radiographic x-ray film पे जो blackening आ रही है उसको effect करेगा that means आप exposure same तो कैसे भी रख सकते हो, कई बार हम क्या कर सकते है intensity को बढ़ा के और exposure time को decrease करके, एक fix exposure set कर सकते है, या फिर time को बढ़ा के और intensity को कम करके हम क्या करेंगे, exposure fix से set कर सकते है यहाँ पे आपके exposure तो fix होगे but intensity और exposure time अलग-अलग होगे, और अगर वो different होगे, तो obvious से बात है, कि जो film पे blackening आएगी, जो density आएगी वो अलग होगी ही ठीक है, तो इस वज़े से आपका जो reciprocity low है, वो यहाँ पे fail होता है, और fail होने के इस नियम को अपन क्या बोलते है reciprocity failure बोलते है ठीक है, और reciprocity low के failure के बारे में हमें किस ने बताया था, एक scientist थे जिसका नाम था, Ebne ठीक है, अब हम बात करते हैं sensitometry के, ठीक है अब sensitometry क्या है, sensitometry एक ऐसी radiographic science है जिसके अंदर हम किसी भी photographic material की performance के बारे में evaluate करते हैं, diagnose करते हैं पता करते हैं, ठीक है, और इस photographic science को किस ने बताया था दो scientist थे, जिनका नाम था Herter and Driftled इन दोरों ने इसके बारे में अच्छे से discuss कर रखता है, ठीक है that means कि sensitometry metric के अंदर क्या किया जाता है या फिर इस type की photographic science में किया क्या जाता है, इसमें कोई भी जो photographic material है जिसकी performance आपको evaluate करने हैं, diagnose करने हैं, उसको हम क्या करते हैं, एक specific source से सबसे पहले expose करवाते हैं ठीक है, expose करवाने के बाद में उस पे जो density आई that means उस पे जो blackening आई है, उसको specified instruments के थूँ measure किया जाता है, ठीक है, यानि उसको ना पा जाता है, फिर जो आपने density आपको produce होई है जो आपको provide कराई गई है, जो आपको वहाँ पे density मिली है, उस density की values को, और जो आपने उसको exposure दिया था उनकी values को, उनके बीच में एक graph plot किया जाता है, ठीक है और इस graph को यहाँ पे नाम दिया जाता है, characteristic curve, जो हम film के topic के अंदर भी पहले पढ़ चुके हैं यह दो चीजों के बीच में curve होता है एक optical density और दूसरा exposure की values, यहाँ पे exposure की जो values होती है, उनका हम log में लेते हैं, ठीक है तो that means, दो चीजे कौन-कौन से हुई, एक optical density और दूसरा log of the exposure, ठीक है इसके बीच में यह graph बनाया जाता है और यह graph किसने बनाया था सबसे पहले, harter और drift ने ठीक है, इस लिए इस curve को characteristic curve के साथ साथ H and D curve भी कहते हैं, इस curve में तीन पार्ट होते हैं, ठीक है एक shoulder होता है, आपका एक straight line होती है और एक toe होती है, solder higher exposure region, straight line medium exposure region and toe is the lower exposure region ठीक है, जैसा कि हमने बात की, कि sensitive metric के अंदर हमने क्या किया था, कोई भी photographic material था, उसकी जो आपकी performance होती है उसके evaluation किया था आज का जो हमारा topic होगा वो इसी sensitive metric, यानि इसी photographic science से related है दो topic है हमारे, एक है sensitive meter और एक है density meter, ठीक है, जैसा कि हमने अभी बात की थी, थोड़ी देर पहले कि इस photographic science में हम क्या करते है photographic material को एक specified source से expose कराते है तो वहाँ पे जो आपका source के रूप में काम में लिए जाता है उस device को हम बोलते है sensitive meter ठीक है, उसके बाद में जैसे आप उस photographic material को expose करा देते हो, expose कराने के बाद में उस पे जो density produce होई, यानि कि उस पे जो blackening produce होई है उसकी आप values measure करते हो तो उसकी values measure करने के लिए जो device काम में आती है उसको हम बोलते है densitometer, ठीक है तो यानि कि sensitometry या फिर photographic science जिसके अंदर दो ये devices काम में आती है, एक sensitometer और एक densitometer, इनके functions के बारे में, इनके components के बारे में detail में हम आज discuss करेंगे, ठीक है Now, we will study about the first topic of this lecture, which is known as sensitometer, that means आज हम sensitometer के बारे में अच्छे से discuss करेंगे, यह मैंने आपको पहले भी बता दिया, कि जो आपकी radiographic science थी, फिर photographic science थी, कौन सी sensitometry इसके अंदर ये device काम में ले जाती है ठीक है A sensitometer is a device that expose a film to a range of non, comma constant light intensities having proper light wavelength sensitivity that means sensitometer एक ऐसी device है, जो एक film को expose करती है किससे, ऐसी light से जिसकी intensity कैसी होती है constant होती है, और एक range में होती है, range का मतलब एक उसकी range open fix करके रखते है कि यहां से लेकी, यहां तक कि जो intensities होंगी, उनकी radiation वो emit करेगा ठीक है, या फिर उसकी जो wavelength है उनको हम proper रखते है range में रखते है, fix रखते है मतलब यह हुआ कि sensitometer एक ऐसी device है जो किसी भी photographic material को expose करने के काम आती है बट यहां पे जो आपका exposure की जो intensity है वो एक range में provide होती है constant intensities होती है उनकी और जो wavelength होती है वो proper आपको मिलती है, ठीक है the light output of sensitometer must match the spectral sensitivity of the film for example photographic film की अगर performance की हम बात कर रहे हैं यहां पे, तो जैसा कि हमने photographic film, यानि कि जो आपकी x-ray film है, उसके बारे में discuss किया था, कि इसकी अलग-अलग प्रकार की emulsion की layer होती है, ठीक है याद हो आपको तो orthochromatic, monochromatic और panchromatic, जहां पे emulsion के layer अलग-अलग थे, ठीक है जैसा कि आपको बताया था, कि कौन-कौन सा emulsion वहाँ पे, कौन-कौन सी light से match करता है, तो वही बात हम यहां पे कर रहे हैं, कि अगर हम जो भी film उसके अंदर enter करेंगे, तो उसकी जो wavelength है, ठीक है, जिस light intensity से वह expose होती है उससे match करनी चाहिए, otherwise क्या होगा, वह expose ही नहीं होगी, और जब वह film expose ही नहीं होगी, तो आप उसकी performance को कैसे evaluate करोगे, जब उसके ओपर कोई density आएगी ही नहीं, तो आप उसको measure कैसे करोगे, ठीक है इसका मतलब यह हुआ, कि जो sensitometer से light निकल रही है the light output of the sensitometer must match, यानि कि जो light sensitometer से निकल रही है the spectral sensitivity of the film, जो film की spectral sensitivity है, उससे match करनी चाहिए, ठीक है for example, a green light sensitometer is to be used with a green sensitivity film that means यह हुआ, कि अगर आपका sensitometer ऐसा है, जो कैसी light emit कर रहा है, green light emit कर रहा है, तो वहाँ पर आप film भी ऐसी ही use करोगे, जो green light से sensitive हो it is wrong to use blue emitting sensitometer with orthochromatic emulsion that means, यानि कि आपके पास sensitometer तो ऐसा है, जो light कैसी emit कर रहा है, blue, और emulsion को, आपकी film कौन से emulsion की है, orthochromatic की orthochromatic की जो होती हो, green light से क्या होती है, sensitive होती है, तो ओवेसी बात है, अब वो यहाँ पर क्या होगी, blue color की light से आपकी sensitive नहीं होगी और आप जो process कर रहे हो, आपकी पूरी की पूरी क्या है, worth है, कोई काम की नहीं है, तो इस वज़ए से आप जो भी film वहाँ पे चेक कर रहे हो, जिसके performance evaluate कर रहे हो, उसकी spectral sensitivity आपकी sensitive matter की light की wavelength से match करनी चाहिए, इसी के बारे में हम अच्छे से discuss कर रहे हैं, orthochromatic emulsion की अगर बात करें, तो यह हमने film के अंदर अच्छे से बढ़ा था, तीन परकार की emulsion होते हैं, एक होता है orthochromatic एक होता है panchromatic, और एक होता है monochromatic, ठीक है, सबसे पहले अगर अगर आपन बात करें, monochromatic तो वो क्या होता है, आपका blue light से sensitive होता है और उसके अलावा non-color जितनी भी lights होती है, उन से sensitive होता है दूसरे की बात करें, अपन orthochromatic की, तो वो visible spectrum की green light और उससे उपर जितनी भी wavelength है, उन से sensitive होगा और जो आपका last बचता है panchromatic वो क्या होगा, जो आपका total पूरा visible spectrum में, जिसके अंदर 7 colors आते हैं, उन 7 colors की lights को include करता है, that means उन से sensitive होता है इसके बारे में हम film के अंदर अच्छे से discuss कर चुके है, ठीक है next हम आगे, इसी sensitive meter को आगे की तरफ continue करते है, ठीक है a typical sensitive meter is shown in the diagram एक normal जो आपका typical sensitive meter है उसको हमने diagram में show किया है diagram में आप देख सकते हो, sensitive meter में एक fixed intensity का light source लगावा है नीचे की तरफ ठीक है, फिर क्या है यहां पर calibrate light filters है, ठीक है जानि की कुछ filters लगे हैं, जिन में से वो आपकी light source में से, जो light emit होती वो filters में से होती भी, फिर आपकी कहां तक जाती है, an exposed film तक जाती है ठीक है, side में आपके क्या है exposure timer है, उपर exposure button है exposure timer का क्या काम होता है automatic क्या करता है, यह exposure को बंद करता है, ठीक है, यहां पर तो कुछ निये, एक normal आपका instrument है machine है, जिसके अंदर हम x-ray film को डालते हैं, और वहां पर उसको हम expose करते हैं, यहां पर ठीक है it has a calibrated light filter which provide about 20 different light intensities to the expose film that means, अभी हमने बात की कि आपका जो light source लगा हुआ है उसके उपर यहां पर क्या लिखा हुआ है calibrate light filter मतलि यहां पर filters लगे हुए है अब इन filter का काम क्या है यह देखो which provide about 20 different light intensities to expose the film यानि कि film को expose करने के लिए वो क्या कर रहे हैं, light source की जो intensity है, उसको 20 parts के अंदर divide कर रहे है that means, जैसा हमने पहले sensitometer के starting में discuss कि यह एक range के अंदर light emit करता है, तो range का मतलब यहां पर आपके क्या होगी 20 different light intensities अब यह जो अलग-अलग जो आपके light के densities है, इन में एक value होगी minimum, एक होगी maximum वाकिकी जो 18 values होगी वो उनके बीच में होगी तो यहां पर आपको range मिलती है minimum से लेके maximum तक हर जो आपकी values है या फिर हर light की जो intensity है उतसे आपकी film क्या होगी expose होगी, that means कि आपकी जो film है, वो यहां पर क्या हो रही है, एक ही time में एक ही बार में 20 अलग-अलग light की intensity से expose हो रही है फिर वहां पर क्या होगा, हम उसकी जो density है, उनको measure करेंगे तो हमें पता चलेगा कि कौन सी light की intensity पे कितनी density आपको मिली है ठीक है डाइग्राम को एक बार दुबारा से अच्छे से देख लो, डाइग्राम में कौन-कौन से components होते है, exposure button है आपका उपर ही उपर, exposure button exposure timer से connected होते है ठीक है, exposure timer आपका जो fixed intensity light source है उचसे connected होते है that means जो आपका light source है उसकी intensity तो कैसी होती है fix होती है, लेकिन बाद में इनको divide कोन करता है, अलग-अलग parts के अंदर 20 different intensities के अंदर light filters, ठीक है और इन दोनों के बीच में, exposure button की जो आपकी plate है, वो और जो light filters है, इनके बीच में आप क्या रखते हो, an exposed film को रखते हो, ठीक है अब हम बात करते है कि आपका जो sensitometer है उसकी working क्या है, वो work कैसे करता है, ठीक है the given film is loaded in the sensitometer in the dark room dark room के अंदर ये process होती है obviously बात है, आपको पता है कि जो unexposed film है, वो light से sensitive है तो हम उसको कहाँ पर process कराएंगे dark room में ही process कराएंगे ठीक है, तो dark room के अंदर हम sensitometer के अंदर आपको जो film है, जिसकी आपको performance check करनी है उसको हम load कर देंगे, ठीक है now the film is exposed to a range of light intensities that are matched to the wavelength sensitivity of the film that means कि अब आपकी film एक range आओगी आपके पास light की intensities की उनसे वो क्या होगी exposed होगी, ठीक है और जो आपके पास light की intensities आ रही होगी, उनकी wavelength किस से match करनी चाहिए आपकी film की sensitivity की wavelength से, ठीक है then the film is developed in the processor which is to be tested, ठीक है, यानि कि हम क्या करेंगे, जैसे आपकी film है, वो x fix range से क्या होगी है, exposed होगी है अब हम उसको क्या करेंगे process कराएंगे, ठीक है, जैसे हम अपनी normal x-ray film को process कराते हैं, dark room के अंदर, वैसे ही इस film को भी हम वहाँ पर process कराएंगे ताकि आगे की जो इनकी values है, उनको test कर सके, उनको अपन measure कर सके, ठीक है the final film have differing densities which is known as sensitometric strip, जैसा है कि हमने बात कि कि sensitometer के अंदर एक range में light आती है, range में हमने बात की कि 20 different intensities मिलेंगी, 20 अलग-अलग density मिलेंगी, तो obvious ही बात है, कि वहाँ पर आप जो की जो film होगी, उस पर जो आपको density provide होगी, वो भी 20 अलग-अलग होगी, और वो जो 20 अलग-अलग density होती ही, वो मिलकर क्या बनाती है, एक strip बनाती है, ठीक है, कम से लेके, जजác तक, एक ऐसे जग़ोगी जहां पे सबसे कम density होगी, और ऐक ऐसे जगोगी, जहां पे सबसे ज़्यादा density होगी, बीच में क्योगी, increasing होगी, ठीक है, तो वह तो डिन्सिटी वेल्यू और मेजर्ड अब हम क्या करते हैं कि वह जो सेंसिटो मेट्री स्ट्रिप है उसको हम अपनी जो दूसरी डिवाईस हैं डेंसिटो मेट्र उसके अंदर लेके जाते हैं और फिर हर एक जो आपकी इस टृप की जो हर एक पार्ट है जहांपर आपको अलग density मिली है उसकी values को हम ठीक है measure करेंगे corresponding to the exposure आपका जो exposure ठीक है कि यहाँ पर कोई भी अगर एक पार्ट अपन signify करते हैं उस पार्ट पर आपने कितना exposure दिया था और वहाँ पर कितनी density मिली इनको हम record करेंगे ठीक है और फिर आगे की process को हम continue करेंगे ठीक है तो यह तो बात भी अपने sensitometer की sensitometer की normal सी बात है कि sensitometer एक ऐसी device है जो एक range के अंदर आपको light की intensity को provide कराती है किसी भी photographic material को expose करने के लिए ठीक है और वह जो light की intensity होती है वो आपकी x-ray film की spectral sensitivity से match करती है ठीक है और अगर अगर अपन बात करें कितनी परकार के density आपको यहाँ पे sorry intensity मिलती है तो वो होती है यहाँ पे 20 different अलग-अलग intensities ठीक है अब अपन बात करते हैं हमारी next device की ठीक है जो की sensitometry यानि की photographic science के अंदर काम में आती है ठीक है densitometer के बारे में हमने पहले भी बता दिया कि densitometer क्या है कि जैसे आपकी sensitometer में film गई expose होके आई उस पे 20 different different densities मिली आपको जिसको आपने नाम दिया था sensitometry strip ठीक है उनकी जो densities की जो value है उनको measure करने के जो काम में device आती है उसको हम बोलते है densitometer now we will discuss in detail about densitometer ठीक है a densitometer is a device that measure the amount of incident light transmitted through the developed film ठीक है that means क्या हो आपका कि densitometer एक ऐसी device है जो आपकी developed film है उस पे कितने light गिरी थी और किस तनी उसमें से transmit हुई इन सब की values को वो measure करती है और वे सी बात है अगर simple सी बात हम करें तो उसकी जो density होती है उसको वो measure करती है ठीक है if io is the incident light and it is the transmitted light then the optical density is given by इसके बारे में हमने पहले भी discuss किया था ठीक है optical density के अंदर कि अगर io आपकी क्या होती है incident light है और it यहाँ पे क्या transmitted light है तो optical density का formula क्या होगा od is equal to log की best 10 io upon it ठीक है इसके बारे में हमने film का वाला जो अपना topic था उसके अंदर अच्छे से discuss किया था it is mainly used to read the relative density of the various steps on the sensitometry strip इसका mainly क्या काम होता है कि आपकी जो sensitometry strip है उसके आप वो अलग-अलग जो densities provide हो रही है उनको measure करना ठीक है किसके according जो आपका exposure है ठीक है with the optical density and the log of the exposure values characteristic can be plotted by the hand जैसा कि हमने यह बात sensitometry में भी कर ली थी कि वहाँ पर हम क्या कर रहे हैं यह एसी photographic science है जहां पर हम पहले क्या करेंगे एक fixed light intensity से photographic film को expose कराते हैं और फिस उस density की values को हम measure करते हैं और फिर एक graph plot करते हैं तो यहां पर भी हम वहां तक पहुच चुके हैं ठीक है sensitive matter जो device थी उच्छे हमने fix intensity से expose कराया film को फिर हमने क्या क्या डेंसिटो मेटर लिया density मिटर से हमने क्या किया वह जो no values के बीच में हम एक graph plot करेंगे जिसको हम बोलते हैं करेक्टरिस्टिक कर्व ठीक है लिंक कर सकते हैं connect कर सकते हैं और वह क्या करेंगे automatically क्या करेंगे कि आपका जू exposure का लोग वह और ऑप्टिकल डेंसिटी के बीच में automatically एक आपको कर्व प्लोट करके देगा जिसको हम बोलते हैं characteristic कर्व और hnd कर्व इसको hnd कर्व इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसको firstly हर्टर और ड्रिफल्ड ने derived किया था ठीक है जैसा कि आप डाइग्राम में देख सकते हो एक डेंसिटोमेटर का डाइग्राम बनाया गया है यहाँ पre क्ये आपका इक photo cell है ठीक है पावर सप्लाई electronic circuit है नीचे आपका light source है calibrated ठीक है और sensitory strip रखी हमने यहाँ पर यह क्या करएगा जो sensitory step है यह जो photo cell है ठीक है अब यहाँ पर क्या होगा कि ज़ो आपका light source है याप ठीक है light source क्या करते है light को एमिट करेगा वो light क्या होगे आपकी जिंसिटो मेक्टरी स्ट्रिप के अंदर से पास होती हुई कहां तक पहुंचेगी फोटो सेल तक पहुंचेगी ठीक है अब ओविसी बात है कि जहां पे डेंसिटी अलग-अलग तो क्या होगा हर जगह अलग-अलग light की intensity फोटो सेल तक पहुंचेगी फोटो सेल उसको क्या करेगा दुबारा से रीड करेगा और आपको एक वैल्यू प्रोवाइड कराएगा जिसके अकोर्डिंग हम डेंसिटी की वैल्यू निकालेंगी कि उस पार्ट पे उस सेंसिटो मेट्री स्ट्रिप पे कितनी डेंसिटी थी इस प्रकार से आपका डेंसिटो मेटर फिलम के उपर या फिर सेंसिटो मेट्री स्ट्रिप के उपर डेंसिटी की वैल्यू को मेजर करता है ठीक है जैसा कि हम देख सकते हैं एक टीपिकल डेंसिटो मेटर कैसा होता है ठीक है तो फाइनली हमने हमारा टोपिक image quality यहां पर complete कर लिया, image quality के अंदर हमने image quality के introduction के बारे में पढ़ा, इनके कुछ factors के बारे में पढ़ा, जैसा कि contrast था, resolution था, sharpness थी, वो जो कुछ factor थे, वो normal थे, जैसा कि आप अपनी कोई भी pick या फिर image को edit करते हो, तो उसमें भी उनको काम म लेते हो, वो ही कुछ contrast थे, वही कुछ sharpness जैसे blur जैसे, कुछ factors थे वो, जो आप normal अपने phone में भी काम में लेते हो, ठीक है, तो उनी के बारे में हमने detail में discuss किया, then हमने reciprocity low के बारे में discuss किया था, reciprocity failure के बारे में discuss किया, फिर हमने एक photographic science के बारे में detail में discuss किया, जिसका ना first of all, वही दुबारा से हम एक बार revision कर लेते हैं, इसका कि sensitive meter क्या होता है, या फिर sensitive matrix क्या होता है, sensitive matrix एक ऐसी photographic science है, जिसके अंदर हम किसी भी photographic material, जिसकी performance का evaluation करना है, ठीक है, तो हम वहाँ पर क्या करते हैं, उस photographic material की performance को evaluate करते हैं, तो वहाँ पर दो devices काम में ली जाते ह एक sensitometer होती है, एक densitometer होती है, sensitometer का क्या कम होता है, एक fixed light source provide करना, उस photographic material को expose करने के लिए, ठीक है, और दूसरी device आती है, यहाँ पर आपका densitometer, densitometer क्या करता है, जैसे आपका photographic material sensitometer में से expose होके आता है, तो उस पर जो अलग-अलग densities produce हुई है, उन सब densities को measure करना, ठीक ह हम क्या करते हैं, इस science के अंदर, जो आपकी photographic science है, या फिर sensitometry है, इसमें हम क्या करते हैं, आपके पास दो values है, एक exposure है, जिसके according आपने फिलम को expose किया था, ठीक है, और दूसरा उस पर जो densities आई थी, उनकी values है, इनके बीच में हम एक curve plot करते हैं, जिसको नाम दिया जाता ह है, characteristic curve, या फिर h and d curve, पहले ये curve हैंड से plot किया जाता था, आज कर, या फिर जो modern densitometers आ रहे हैं, उनके अंदर क्या किया जाता है, densitometer को ही, computer से directly link किया जाता है, और वो computer automatically क्या करता है, characteristic curve को plot कर देता है, ठीक है, ओके, thank you, next lecture में हम एक नया topic, start करेंगे, dark room का, ठीक है, झाल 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 झाल